दोस्तों, मैंने लगभग फोर्टी थाउज़ेंड रुपीज़ में एक चीज़ सीखी है। जिस चीज़ का जितनी जल्दी वैल्यू, प्राइस एंड पॉपुलैरिटी बढ़ जाती है, उसी चीज़ को उससे दुगनी तेज़ी से उसका वैल्यू, प्राइस एंड पॉपुलैरिटी घट जाती है, यानी कि कम हो जाती है। मैं चाहता हूँ कि ऐसा कभी ना हो, क्योंकि जिस चीज़ की जो वैल्यू, प्राइस एंड पॉपुलैरिटी जो बढ़ जाती है ना, उसी चीज़ के साथ एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ जाती है। मुझे भी आप लोगों के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस। ये फोर्टी थाउज़ेंड वाला किस्सा हम जानेंगे किसी और वीडियो में, पर अगर आप मुझे नहीं जानते, मैं आपका दोस्त Ahmed Hameed. Let's move towards the main topic. Carl Pei the co founder of OnePlus, but उसने वन प्लस की कंपनी लीव की है। क्यों? क्योंकि स्मार्टफोन की रेस में एक Nothing Phone 1 की एंट्री होने वाली है। पर क्यों? क्योंकि अपना टाइम आएगा। बट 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 यहाँ पर do or die की सिचुएशन है। आगे जानेंगे कि कैसे है do or die की सिचुएशन। स्मार्टफोन के इतने बड़े मार्केट में जो गैप है उसी को फिल करना चाहता है कार्ल। कैसे? कुछ डिफरेंट करके, मीन्स कुछ इनोवेटिव करके। अब फोन की तो एंट्री हो गई, बट लोगों को इस एंट्री का पता चलना चाहिए। पर वो कैसे होगा? कुछ इवेंट्स रखकर, marketing, advertisement, posters and tech enthusiasm को टारगेट करने से। कार्ल इसी में से एक चीज का यूज करते हैं, वो है इवेंट। इवेंट में आकर कार्ल सारी कंपनियों को टीज करता है, बट इतनी जल्दी टीज करना मुझे सही नहीं लगा, यहाँ तक भी ठीक था। उसी के साथ साथ उसने एक ट्रिलियन डॉलर कंपनी को भी टीज किया है। जी हाँ दोस्तों, मैं एप्पल की बात कर रहा हूँ। इवेंट में वो तो ज्यादा कुछ बोलते नहीं है क्योंकि HYPE मेंटेन रहे और क्यूरियोसिटी मेंटेन रहे, बट दो चीजों पर वो थोड़ा सा हिंट देते हैं। एक तो है DESIGN एंड दूसरा है ECOSYSTEM। DESIGN से तो मैं एग्री हूँ, majority of the smartphone resembles with each other in case of design, in case of irritating design. आप सब दोस्तों को तो ये सब पता होगा, बट शायद नोटिस नहीं किया होगा। ये रहे कुछ स्मार्टफोन की लिस्ट। ये डिफरेंट कंपनी की है एंड डिफरेंट स्मार्टफोन्स है। क्या आप इनको पहचान पाओगे with their design? Comment section में जरूर कहना कि आपने कितने स्मार्टफोनों को ढंग से पहचाना। इन स्मार्टफोनों में तो बस कैमरा का ही डिफरेंट एडजस्टमेंट है, किसी किसी में तो वो भी सेम है। तो इस टॉपिक पे हम ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, इसको रखते हैं साइड में। पर nothing में ऐसा कौन सा DESIGN होगा जिसने एप्पल को टीज किया है? nothing लेकर आए है एक ट्रांसपेरेंट बैक जिसमें कुछ एलईडी स्ट्रिप्स होंगी जो शायद नोटिफिकेशन और चार्जिंग के टाइम पर ब्लिंक करें। एक डिफरेंट DESIGN होगा as compare to other brands. Transparent back होगा जिसमें शायद कुछ फोन के कंपोनेंट्स भी दिख जाएंगे। मुझे ये DESIGN उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा, बट किसी को तो ये बहुत पसंद आ जाएगा। दोस्तों मैं मजाक कर रहा था, मुझे ये पर्सनली बहुत पसंद आ गया क्योंकि एक न्यू DESIGN मार्केट में देखने को मिल गया। इससे एक रेवोल्यूशन आ सकता है स्मार्टफोन कंपनियों में, क्योंकि जितनी भी स्मार्टफोन कंपनीज है वो एक न्यू डिफरेंट अपना DESIGN तैयार कर सकते हैं। इवेंट में वो ज्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं देते हैं, बट जो भी देते हैं हिंट के तौर पर देते हैं। HYPE मेंटेन रहे, क्यूरियोसिटी मेंटेन रहनी चाहिए। एंड इस फोन में nothing ओएस होगा जो कि फास्ट होगा, स्मूथ होगा। थ्री इयर्स के ओएस अपडेट्स मिल जाएंगे एंड फोर इयर्स के सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाएंगे, जो कि मुझे बहुत पसंद आ गया। बट अगर वो ढंग के होंगे तो आजकल के स्मार्टफोन्स तो फोन की परफॉर्मेंस को कम कर देते हैं। ये भी जानेंगे हम किसी और वीडियो में क्या है इसके पीछे की strategy. And pure stock Android का एक्सपीरियंस मिल जाएगा। ये था कुछ DESIGN एंड ओएस। इसको भी हम रखेंगे थोड़ा सा साइड में। You know, जब भी बॉलीवुड का नाम आता है तो सलमान खान, शाहरुख खान का तो नाम जरूर आता है, बट जब टेक इंडस्ट्री में ECOSYSTEM का नाम आता है तो एप्पल का ही नाम आता है। क्यों? इसको हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लो आप मैक पे काम करते हो एंड आपके आईफोन पे एक कॉल आ जाती है। मेक श्योर कि आपकी एप्पल आईडी सेम लॉगिन होनी चाहिए। ये जो कॉल है आप मैक पर भी उठा सकते हो, मैक पर ही नहीं एप्पल वॉच पर भी उठा सकते हो, आईपैड पर भी उठा सकते हो। एंड इस तरह से कुछ एप्पल का ECOSYSTEM वर्क करता है। इतना ही नहीं, आपने मैक पे कुछ कॉपी किया है एंड आप इसको डायरेक्टली पेस्ट कर सकते हो आईफोन पर। एंड फाइल्स ट्रांसफर करनी हो तो, तो just drag and drop, seamless interaction. Windows या एंड्रॉइड के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। विंडोज की बात करें तो सबसे पहली प्रॉब्लम ब्लूटूथ ही मिसिंग होता है, उसको संभालने के लिए ट्रबल शूट रन करने के लिए एक दो मिनट लग जाते हैं। उसके बाद receive a file and 90% of the chances कि उसके बाद भी कुछ एरर्स जरूर आ जाएंगे। डिफरेंट टाइप के एरर्स आते हैं तो ज़्यादा याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं। एंड ये जो ECOSYSTEM है ये तो क्लोज्ड ECOSYSTEM है। क्लोज्ड ECOSYSTEM मीन्स ये ओनली एप्पल की ही डिवाइसों पर एप्लीकेबल है, क्योंकि इन डिवाइसों में एप्पल का अपना हार्डवेयर होता है एंड सॉफ्टवेयर भी अपना होता है। एंड nothing इसी ECOSYSTEM को ब्रेक करना चाहता है, ओपन लाना चाहता है, ताकि जितने भी थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स हो, टेस्ला व्हीकल्स हो एटसेट्रा, वो सीमलेस इंटरेक्शन करें Nothing phone से। मेरे हिसाब से nothing के पास तो सॉफ्टवेयर बेस्ड कंट्रोल आ जाएगा, बट हार्डवेयर का क्या करेगा जो कि डिफरेंट कंपनी का होगा। एंड मुझे ये बहुत मुश्किल लग रहा है। सैमसंग इतनी बड़ी कंपनी, उसका भी एक ECOSYSTEM है, बट बात एप्पल की ही होती है। पता नहीं nothing की बात कब आएगी। जो हार्डवेयर, जो कोडिंग, जो इंस्ट्रक्शंस एक डिवाइस को दूसरे डिवाइस से इंटरेक्शन करने में मदद कर लेती है, वो कौन प्रोवाइड कर लेगा nothing से? एक पॉसिबिलिटी है, बट उसके भी बहुत ज्यादा कम चांसेस है अगर कोई दूसरा ब्रांड nothing के साथ कोलैबोरेशन करेगा तो। बट इसका तो बहुत खर्चा आ जाएगा। It is directly proportional to the price of the phone. ये फोन हमारे माइंड से जा ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि इसकी इंफॉर्मेशन लिमिटेड है हमारे पास, एंड जितनी भी ये इंफॉर्मेशन है ये हिंट है, ताकि क्यूरियोसिटी मेंटेन रहनी चाहिए एंड HYPE भी मेंटेन रहनी चाहिए। क्योंकि अगर वो इवेंट में आके एक ही बार सारा कुछ बता देती फोन के बारे में, थोड़ी टाइम के बाद तो फोन की HYPE डाउन हो जाएगी, बट वो ऐसा नहीं चाहते हैं। इवेंट में वो बीटा लॉन्चर का भी जिक्र करते हैं ताकि लोग इस लॉन्चर को डाउनलोड करेंगे, ताकि हम उससे लोगों का डेटा कलेक्ट करेंगे, वो शायद उनकी फोन को ऑप्टिमाइज करने में मदद कर ले। मैंने भी nothing का ये बीटा लॉन्चर डाउनलोड किया, बट डिसअपॉइंट होकर अनइंस्टॉल किया। मुझे उस लॉन्चर में nothing ही nothing देखने को मिल गया। अगर फोन ऑडियंस को सेटिस्फाई करता है, प्लेइंग 11 में जगह मिल जाएगी और अच्छा बन बन कर बन बन कर तो ओपनर भी बन सकता है। बट अगर लोग इससे डिसअपॉइंट हो गए तो शायद सबस्टिट्यूट में भी जगह नहीं मिलेगी। अब ये कॉमन सा क्वेश्चन कि फोन का क्या PRICE होगा। कार्ल की इस VISION को बहुत पैसे लगेंगे, DESIGN, ECOSYSTEM, advertisement, marketing etcetera. ये तो सारा पैसा हमारी ही जेबों से निकलेगा जब फोन का PRICE इंक्रीज होगा। और एक बात, जब एक फोन 4 इयर्स के अपडेट्स देता है एंड ऑब्वियसली वो तो अच्छा फोन ही होगा, पहला फोन है, इस चीज को भी नोटिस करके उन्होंने PRICE डिसाइड किया होगा। मुझे लगता है कि 37,000 से ज्यादा फोन का PRICE होगा। मैंने इस वीडियो में बहुत बार HYPE का जिक्र किया है, चलो एक नजर HYPE के ऊपर भी डाल देते हैं कि कितनी HYPE मेंटेन रह चुकी है। टॉप टेक यूट्यूबर में से एक चैनल मार्क्यूस ब्राउनली, उसने Nothing Phone 1 का वीडियो अपलोड किया अपने चैनल पर एंड उसमें उसने कुछ DESIGN के बारे में बताया है, आप भी चेकआउट कर सकते हो।
उस वीडियो पर लगभग छः मिलियन व्यूज़ आ चुके थे छः दिनों में। अगर उसी के चैनल के बारे में बात करें तो पिछले छः महीनों से छः मिलियन व्यूज़ नहीं आ चुके हैं उनके किसी भी वीडियो पर। अब यहाँ पर do or die की सिचुएशन, इस फोन के साथ तो एक्सपेक्टेशंस जुड़ गए हैं एंड अब लोग इस फोन से सेटिस्फाई होने चाहिए, जो कि चैलेंजिंग होगा nothing के लिए। सर्विस सेंटरों का ज़्यादा से ज़्यादा होना, बट मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा से ज़्यादा सर्विस सेंटर्स होंगे, बट इसकी भी पॉसिबिलिटी है कि अगर कोलैबोरेशन किया जाए किसी और ब्रांड के साथ, रेगुलर बेसिस पे अपडेट देना जो कि बग्स फिक्स करे, परफॉर्मेंस इंप्रूव करे, वरना आजकल के अपडेट्स तो फोन की परफॉर्मेंस कम कर देते हैं। होप कि ऐसा इसके साथ ना हो। मुझे आपके वैल्यूएबल कमेंटों का इंतजार रहेगा इस फोन के रिलेटेड। मैं भी कोशिश करता हूँ कि मैं भी अपनी वीडियो की परफॉर्मेंस इंप्रूव करूँ, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए तो मिलकर करेंगे इस लाल सब्सक्राइब बटन को grey. So stay tuned with Tech Toaster for the upcoming videos.